Hi guys, welcome back to web development series. इस वीडियो से हम शुरू करने जा रहे हैं मिनी प्रोजेक्ट्स। मतलब आपने अभी तक जितना भी html में कवर अप करा है उससे रिलेटेड एक छोटी सी एप्लीकेशन बनाएंगे जिसमें लिस्ट, एंकर, हेडिंग बहुत सारी चीजें आपकी रिवाइज हो जाएंगी। आपको पता चलेगा एक्चुअल एप्लीकेशन में इन टैग्स को कहां पर अप्लाई करा जाता है और इस तरीके के मिनी प्रोजेक्ट्स आते रहेंगे। आगे भी जैसे जैसे हम कुछ इंपॉर्टेंट टैग्स कवर अप करेंगे, इससे पहले कि अगले टॉपिक की तरफ चलें, उन टैग्स को यूज करके बनाएंगे हम एक प्रोजेक्ट। तो इस प्रोजेक्ट में हम बनाने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट लिस्ट से रिलेटेड कोड। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कैसे अभी तक के टैग्स इस कोड में हमारी हेल्प करेंगे। राइट, तो सबसे पहले आप वीडियो पॉज कीजिए और रिकॉग्नाइज करने की कोशिश करिए कि इस वेब पेज में कौन-कौन से टैग्स यूज हुए हैं। उसके बाद फिर मैं पैरेलली इसको सॉल्व करता हूं। आप चेक करिएगा जो आपने पहचाना, जो आपने आइडेंटिफाई करा, क्या सॉल्यूशन में वो टैग्स यूज हो रहे हैं, राइट। तो फ्रेंड्स नोटिस करिए, सबसे ऊपर जो आपको टैग दिख रहा होगा, the most important tag, top पे जो आपको दिख रहा है वो है हमारा, वो है हमारा एच वन टैग। तो एक तो आपको नजर आ रहा होगा कि हम एच वन यूज कर रहे हैं, करेक्ट। Then friends ये क्या है, जो वन और टू और थ्री ये सब आ रहे हैं, ये आपको याद होगा, ये अपने आप में ऑर्डर्ड लिस्ट है। और ऑर्डर्ड लिस्ट के अंदर अगर आप नोटिस करें तो ये मैंने यूज करा हुआ है एंकर, करेक्ट। और एंकर के साथ नोटिस करिए अगर ये टेक्स्ट बड़ा आ रहा है और बोल्ड आ रहा है, मतलब ये अपने आप में एच टू है, है ना। तो एक तो हमारे पास एच वन है, देन हमारे पास ये एच टू टैग्स हैं जो हमारे लिस्ट आइटम के अंदर एंकर को होल्ड करे हुए हैं। अदर देन दैट अगर आप चेक करें तो ये हमारे पास पैराग्राफ है और ये क्या किया है हमने, ये हमने लिस्ट की करी है नेस्टिंग, है ना। तो इस पूरे पेज के अंदर चार मेन तरह के टैग्स यूज हुए हैं, हेडिंग्स यूज हुई हैं, लिस्ट आइटम्स यूज हुए हैं, एंकर्स यूज हुए हैं और ऑर्डर्ड और अनऑर्डर्ड लिस्ट यूज हुई है। तो चलिए इसको अप्लाई करते हैं अपन अपने कोड के अंदर, ताकि हम इसको प्रॉपर शेप में लेकर आए। तो मैंने पैरेलली वीएस कोड ओपन करा हुआ है और वीएस कोड के अंदर ओपन करा हुआ है मैंने एक नया पेज, जिस पेज में हमें इस पेज को कॉपी करके बनाना है। ठीक, अब मैं इस पूरे टेक्स्ट को कॉपी करूंगा और फिर इस टेक्स्ट के ऊपर अपन अप्लाई करेंगे टैग्स। आप चाहें तो पैरेलली प्रैक्टिस कर सकते हैं इस वीडियो के साथ साथ में, या फिर मुझे करता हुआ देख एक बार उसके बाद इंडिपेंडेंटली खुद इस प्रोजेक्ट को बनाने की कोशिश कीजिएगा। ठीक है, तो सबसे पहला काम मैंने वीएस कोड के अंदर ये जो है आपके सामने ये चैलेंज है और एक सॉल्यूशन नाम की फाइल ओपन करी है जिसमें इस चैलेंज को हम करने वाले हैं सॉल्व। फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, सबसे पहले एमिट से जनरेट करा लेते हैं हम html का बॉयलर प्लेट कोड। इसमें मेटा को कर देते हैं अपन ड्रॉप, तो ये पूरा मेटा मैंने ड्रॉप कर दिया, इसको यहां से मैं क्लोज कर देता हूं। और टाइटल क्या है हमारे वेब पेज का, तो अगर आप आउटपुट में चेक करें तो टाइटल हमारे वेब पेज क्या आ रहा है, लिस्ट एग्जाम्पल प्रोजेक्ट। बहुत बढ़िया, तो इस डॉक्यूमेंट को हटाकर यहां अपन कर देते हैं लिस्ट एग्जाम्पल प्रोजेक्ट, है ना। अब आपका ध्यान एक चीज पे गया होगा, कि सर ये जो बॉडी का कलर आ रहा है, पेज का जो कलर आ रहा है लाइट येलो सा, ये तो हमने अभी तक सीखा ही नहीं कैसे चेंज करते हैं। बिल्कुल ठीक, इसका ऑफिशियल तरीका चेंज करने का है कि हम इसको सीएसएस से करें, लेकिन अभी के लिए हम इसको हैंडल कर लेंगे बीजी कलर नाम के एट्रीब्यूट से, जो हम बॉडी टैग के थ्रू देते हैं। बट फ्रेंड्स, क्योंकि अभी हमने बॉडी टैग को डिटेल में नहीं पढ़ा है तो ज्यादा परेशान मत होइएगा, और वैसे भी कलर चेंज करने का सही तरीका है कि हम इसमें सीएसएस लगाएँ। बट एज ऑफ now अपन ट्राई करते हैं। तो मैं गया बॉडी में, यहां लिखा मैंने बीजी कलर, बीजी कलर एक एट्रीब्यूट है, और मैंने यहाँ कलर का नाम प्रोवाइड कर दिया विच इज लाइट येलो। और भी बहुत सारे तरीके हैं कलर का नाम देने के, बट ये सबसे सिंपल तरीका है। ठीक, अब अगर अपन इस पेज को रन करें तो नोटिस करिए हमें और कुछ नहीं, लेकिन कलर बैकग्राउंड का जरूर मिल गया उस स्टाइल में जैसा अपन को चाहिए, राइट। तो लाइट येलो इस पेज का भी बैकग्राउंड है, इसका भी बैकग्राउंड हो गया। अब फ्रेंड्स ये टेक्स्ट में कॉपी करता हूं top three best tech information website, इसे अपन अपने पेज के अंदर पेस्ट करते हैं। लेकिन अगर मैंने इसको ऐसे पेस्ट कर दिया, एज यू कैन सी, अगर जाकर मैं चेक करूंगा तो मुझे आउटपुट में बेस्ट टेक इंफॉर्मेशन website तो दिखेगा, लेकिन वैसा नहीं दिखेगा जैसा इसको इस एग्जाम्पल में दिखना चाहिए। क्या करना पड़ेगा, मुझे दो चीजें करनी पड़ेंगी। क्या दो चीजें? एक तो इसको डालना पड़ेगा एच वन में और इसका अलाइनमेंट करना पड़ेगा मेरे को सेंटर। वेरी गुड। तो अपन क्या करते हैं, यहां पहुंचते हैं, इस एच वन टैग को जनरेट करते हैं, ये पूरा कंटेंट कॉपी करते हैं, कॉपी करके इसको पेस्ट कर देते हैं इनसाइड एच वन, और फ्रेंड्स यहां पर लिख देते हैं अलाइन इक्वल टू सेंटर, है ना। देखते चलिए क्या हम अचीव कर पा रहे हैं हमारा चैलेंज का सॉल्यूशन। यस, फर्स्ट पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया। We are able to get this output, top three best tech information website. अच्छा, अब बात आती है ये पूरे सेक्शन को जनरेट करने की, यही सबसे इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। बस ये हो गया एक, तो बाकी तो इसके सिर्फ रेप्लिकाज हैं। अब अगर आप नोटिस करिए तो ऊपर हमारे पास वन टू थ्री करके नंबरिंग आ रही है। कौन देता है आपको one two three numbering? Obvious ही बात है, ये हमें मिलती है with the help of OL tag. तो हमने ओएल टैग लगा दिया, ठीक है। अब फ्रेंड्स ओएल के अंदर क्या आता है, तो ओएल के अंदर आता है लिस्ट आइटम। तो मैंने एक लिस्ट आइटम भी यूज कर लिया, ठीक है, ये मेरा लिस्ट आइटम हो गया। लिस्ट आइटम के अंदर हमको क्या चाहिए, तो अगर आप नोटिस करिए हमको एंकर चाहिए, लेकिन जो टेक्स्ट है एंकर का वो नॉर्मल फॉन्ट साइज से बढ़ा रहा है, यानी हमारे साथ हमें अपने कोड के अंदर एंकर और हेडिंग दोनों को करना पड़ेगा यूज। ठीक, तो अपन क्या करेंगे, अब अपन यहां पर यूज करते हैं हमारा एच थ्री टैग और एच टू यूज कर लेते हैं, और एच टू के अंदर प्रोवाइड कर देते हैं एंकर। एंकर में एच टू क्यों नहीं दे रहे हैं फ्रेंड्स, क्योंकि एंकर इनलाइन है, इनलाइन में ब्लॉक एलिमेंट्स हम लोग नहीं देते हैं, ब्लॉक में जरूर हम इनलाइन को एम्बेड कर सकते हैं। तो हमारा एच टू हो गया, एच टू के अंदर एंकर आ गया, एंकर के एच आर ई एफ में अपन को साइड का लिंक देना पड़ेगा, वो मैं अभी कॉपी करके पेस्ट करता हूं, और यहां पर एंकर के अंदर हम लोग लिख देंगे द वर्ज।
राइट। इतने पे आउटपुट चेक करते हैं, क्या हमारे पास वन और द वर्ज लिखा हुआ आ गया, वर्जर हो गया, sorry let's make it the Verge. Check करिए, आउटपुट डेफिनेटली हमें मिल रहा है द वर्ज के नाम से। अब रहा सवाल इसका एक्चुअल लिंक, तो वो नीचे आ रहा है W W W dot the verge dot com, और इस पे क्लिक करने पर क्या हम द वर्ज पे रीडायरेक्ट हो रहे हैं? बिल्कुल, तो हमारे पेज में भी हम द वर्ज पे रीडायरेक्ट होने चाहिए। सो द यूआरएल इज बिल्कुल बॉटम ऑफ द पेज पे आप देखिए, आपको दिख रहा होगा H T T P S colon W W W dot the verge dot com. तो मैं भी अपने टैग के अंदर इस हैश को हटाता हूं और यहां लिखता हूं H T T P S double forward slash W W W dot the verge dot com com, ठीक है। इफ एवरीथिंग इज ओके, हमारे केस में भी रीडायरेक्ट हो जाना चाहिए अब हमें द वर्ज पे। चलिए जी, बहुत बढ़िया, ये हमारा फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हुआ। अच्छा लगता है ना, धीरे धीरे जैसे जैसे हम चैलेंज पूरा करते जाते हैं। ग्रेट। अब आते हैं अंदर के टेक्स्ट पे। अब फ्रेंड्स ये क्या है, ये हमारे पास एक पैराग्राफ है। ओके, रिकमेंडेशन ये है कि आप पैराग्राफ को या नेस्टिंग करेंगे अगर किसी को तो वो लिस्ट आइटम के अंदर ही करें आप, है ना। तो हम यहां पर एक पैराग्राफ लिखते हैं, पैराग्राफ के अंदर हम ये पूरा टेक्स्ट कर देते हैं कॉपी। तो ये पूरा टेक्स्ट मैंने कॉपी करा, ये कॉपी हो गया, इसको मैंने यहां पर पेस्ट कर दिया, करेक्ट। अब अगर आप चेक करें तो जो ओरिजिनल पेज है उसमें द वर्ज हमें बोल्ड दिख रहा है। नो बिग डील, बोल्ड दिखाने के लिए इधर we can make use of B tag और we can make use of strong tag. तो चलिए मैं बी टैग यूज कर लेता हूं। तो मैंने बी टैग यूज करा और यहां बी टैग की मैंने कर दी अपनी तरफ से क्लोजिंग। सेव करिए इसको, आउटपुट चेक करिए, ये भी आपको मिलेगा वैसा ही द वर्ज। अब नोटिस करने वाली बात है, अब ये क्या है जिसमें आपको स्क्वायर्स नजर आ रहे हैं, तो ये एक अनऑर्डर्ड लिस्ट है जिसके अंदर लिखा हुआ है प्रोज, उसके अंदर फिर एक अनऑर्डर्ड लिस्ट है जिसके अंदर आपको दिख रहे हैं कुछ आइटम्स जिनके आगे लगा हुआ है सर्कल। तो फ्रेंड्स स्क्वायर और अनऑर्डर्ड लिस्ट कैसे लाते हैं, तो हमारा अगला चैलेंज है, इस पी के बाद हम लोग यहां पर लिखेंगे यूएल। ओके, ये हमारा यूएल टैग हो गया, ठीक। यहां कहना पड़ेगा टाइप इक्वल टू स्क्वायर। क्यों स्क्वायर क्यों कहना पड़ेगा? क्योंकि आपको याद होगा यूएल में जो बाय डिफॉल्ट मार्कर होता है वो बाय डिफॉल्ट डिस्क होता है, जिसके कारण आपको बुलेट्स दिखेंगे और हमें चाहिए वहां पर स्क्वायर। तो मैंने कह दिया यूएल में टाइप इक्वल टू स्क्वायर। इस टाइप इक्वल टू स्क्वायर के अंदर एक हम लोग एल आई ले लेते हैं, L I, right. L I के अंदर मैं यहां लिख देता हूं प्रोज। आप चेक करिए इसी एल आई के अंदर मुझे चाहिए ये पूरा कंटेंट जिसके अंदर मेरे पास आने चाहिए ये सर्कल शेप के एलिमेंट्स। तो अब हम नेस्टिंग करेंगे, इसके अंदर एक और हम लोग यूज करेंगे यूएल टैग, है ना। अब इस बारे में कई बार इंटरनेट पे आपको दिखेगा कि हम दोनों तरीकों से नेस्टिंग कर पाते हैं। हम यूएल को एलआई का सिबलिंग भी बना सकते हैं और हम यूएल को एलआई का चाइल्ड भी बना सकते हैं। ज्यादा बेटर रिकमेंडेड प्रैक्टिस है कि अगर आप लिस्ट की नेस्टिंग करें तो यूएल को एलआई का चाइल्ड बनाकर करें। वही मैं भी यहां पर बेस्ट प्रैक्टिस फॉलो कर रहा हूं, ठीक है।
तो अब यहाँ आते हैं, यहाँ से हम अपना ये पहला वाला एलिमेंट लेते हैं। बट द प्रॉब्लम इज़ ये जो अंदर वाला यूएल है, इसमें मुझे टाइप देना पड़ेगा सर्कल बिल्कुल ठीक। टाइप इक्वल टू सर्कल दिया मैंने। इस टाइप इक्वल टू सर्कल के अंदर फिर हम प्रोवाइड करते हैं एक एल इस एल में हम अपना टेक्स्ट लिखते हैं। जरा इतना चला के देखें, क्या हम अचीव कर पा रहे हैं? यस अब प्रॉब्लम ये आ रही है, जो प्रोज है, ये बोल्ड आ रहा है और हमारा वाला प्रोज नॉर्मल है। जी बोल्ड कैसे आएगा? तो बोल्ड आएगा अगर हम इसको रैप अप कर देते हैं किसके अंदर? एच थ्री के अंदर, है ना? एच थ्री इसलिए क्योंकि वो खाली बोल्ड ही नहीं है फ्रेंड्स आपने ये भी गौर करा होगा, उसका जो फॉन्ट साइज़ है, वो नॉर्मल फॉन्ट साइज़ से बड़ा है है ना? तो ये प्रोज हो गया हमारा यहाँ पर। इसके बाद अंदर आ रहा है in depth coverage of new products and services तो वो हमें यहाँ पे मिल ही रहा है, बस हो गई प्रॉब्लम सॉल्व। अब इसको कॉपी करते चलिए, इस लिस्ट आइटम के अंदर पेस्ट कर दीजिए। तो ये हमारा दूसरा एल हो गया, उसके अंदर ये पेस्ट कर दिया हमने। फिर हमारे पास ये एक और एल आई राइट ये हमने पेस्ट कर दिया। हाई क्वालिटी जर्नलिज्म और engaging visuals so high quality journalism और एंगेजिंग विजुअल्स एंगेजिंग विजुअल्स ठीक है? तो ये हमारा प्रोज वाला सेक्शन हो गया। जस्ट चेक इट ठीक है? जैसे आपको फ़र्स्ट वाले में प्रोज दिख रहे हैं, वो हमें भी दिख रहे हैं। अब आ रहा है कॉन्स तो कॉन्स तो बहुत ही सिंपल है अब। अब नोटिस करिए, ये वाला जो एल आई है, ये हमारा कहाँ खत्म हो रहा है फ्रेंड्स प्रोज वाला जो एल आई है यहाँ। फिर अब हमें एक और एल आई लगाना चाहिए, जिस एल आई के अंदर एक और एच एक और एच थ्री लगाना चाहिए और एच थ्री में हमें देना चाहिए ठीक? और इस एच थ्री के बाद सेम कॉन्सेप्ट कॉपी कीजिए, इसे फ़िलहाल मैं एज इट इज़ पेस्ट कर देता हूँ, बस कंटेंट बदल देता हूँ। तो यहाँ इन डेप्थ कवरेज की जगह पहला कंटेंट आ जाएगा can be bias towards something something तो ये मैंने कॉपी पेस्ट कर दिया। ओके देन हमारे पास दूसरा आ जाएगा can be overwhelming for beginners ये अपन ने पेस्ट कर दिया। ठीक देन अपन ने पिक कर लिया can be slow to update and can be click bait तो ये हो गया can be slow to update और कुछ क्लिक बेट से रिलेटेड ड्रॉबैक है तो वो पिक कर लिया अपन ने। कंट्रोल सी और यहाँ आकर कर दिया कंट्रोल वी ठीक चेक करिए, क्या फ़र्स्ट पार्ट आ रहा है सेम यस बिल्कुल फ़र्स्ट पार्ट हमारा सेम आ रहा है। जैसा आपको यहाँ दिख रहा है कंटेंट वैसा ही हमारा कंटेंट यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। अब क्या करना है? अब अपन को अगला वाला करना है। अब अगला वाला सेम है। मुझे नहीं लगता आपको कोई दिक्कत जाएगी। क्या करना होगा? ये जो हमने एल आई पूरा करा हुआ है, इस पूरे को उठाइए, यहाँ से लेकर यहाँ तक कॉपी कर दीजिए, कंटेंट चेंज करते जाइए। ठीक है? तो अब अगला वाला हमारे पास क्या है? अगला जो हमें मिल रहा है वो मिल रहा है वायर्ड, है ना? और वायर्ड के लिए है W W dot wired dot com. बहुत सही। तो यहाँ लिख देंगे हम द वर्ज की जगह वायर्ड, और यहाँ पर हम लोग लिख देंगे W W dot wired dot com. ठीक है, वायर्ड के पैराग्राफ में क्या टेक्स्ट है जी? वायर्ड के पैराग्राफ में it's a technology magazine and website followed by some more text. तो मैंने ये हटाया, पेस्ट करा, और भूलिएगा मत वायर्ड के लिए लगाना पड़ेगा मुझे बी टैग, क्योंकि मैं चाहूँगा ये पूरा हमारा बोल्ड होकर आए, तो यहाँ हमने बी टैग प्रोवाइड करा। ठीक है, देन उसके बाद टाइप स्क्वायर रहेगा ही रहेगा, प्रोज रहेगा ही रहेगा, सर्कल रहेगा ही रहेगा। सर्कल के बाद हमें यहाँ पर क्या चाहिए? Long form journalism. Let's copy it, long form journalism, ये हमारा आ गया फ्रेंड्स। ठीक है, लॉन्ग फॉर्म जर्नलिज्म। देन अगला क्या है? Ability to identify and explain emerging trends, very good. Ability to identify and explain emerging trends, फिर ये हाई क्वालिटी वाला और फिर ये विजुअली अपीलिंग वाला। हाई क्वालिटी राइट राइटिंग और विजुअली अपीलिंग। इसे कॉपी करा, इसे कर दिया अपन ने आप। अब तो आपने बना लिया होगा, अब तो इसमें कुछ ज्यादा है नहीं, है ना, सिर्फ अपन को कंटेंट ही चेंज करते जाना है। लेआउट तो हम बनाना सीख ही गए इस पर्टिकुलर पेज का। ऐसे ही हमारे पास कौन सा रहा है? Can be overwhelming for beginners, बिल्कुल ठीक, can be overwhelming for beginners, ये हमने ले लिया। हम्म, इसको कर दिया मैंने पेस्ट, कैन बी, और फिर हमने इस वाले पेज पे भी कंटेंट कॉपी करा, कैन बी बायस्ड, तो ये हमने कैन बी बायस्ड वाला कंटेंट कॉपी कर दिया, कैन बी बायस्ड। फिर हमने ले लिया can be slow to update and can be expensive. Can be slow to update ये तो है ही, क्लिकेबिलिटी की जगह लिख देते हैं एक्सपेंसिव। ठीक है जी, ये हो गया हमारा दो सेक्शंस तैयार। तो as you can see the Verge और वायर्ड आप आ रहा है जैसा हमको चाहिए था। लास्ट हमारा है टेकक्रंच। तो जैसा मैंने आपसे कहा, इस एल आई को यहाँ से यहाँ तक लीजिए, ठीक है, कॉपी कर दीजिए and keep on changing the content. ठीक, अब यहाँ पर क्या आ रहा है? अब यहाँ पर हमारी तीसरी वेबसाइट आ रही है टेकक्रंच। सो ये है टेकक्रंच डॉट कॉम। पहला अपडेट इसके एंकर को करिए, W W W dot TechCrunch dot com. ठीक, यहाँ पर आ जाएगा टेकक्रंच। ठीक है जी, अब आ जाइए पेज पे मेन, यहाँ आ जाएगा TechCrunch is a technology ये लिया आपने और इस पूरे को हटाकर पेस्ट कर दिया। यहाँ आ गया हमारे पास टेक क्रंच वाला पार्ट बोल्ड में, और इसको अपन लोगों ने फॉरवर्ड स्लैश बी के साथ बंद करा, तो ये हमारा टेक क्रंच आ गया जी। इसके बाद, इसके बाद फिर हम लेते हैं इसके प्रोज वाले पार्ट को, टाइमली कवरेज, तो टाइमली कवरेज, ठीक। देन फिर हम लेते हैं well written informative reviews, well written and informative reviews like this. Then wide range of topics, wide range of topics, ये पेस्ट कर दिया अपन ने। और last but not the least, easy to navigate website and videos, ठीक। Now you can see for yourself, ये आपका ओरिजिनल और ये आपका चैलेंज का सॉल्यूशन। आई होप आपको समझ में आया होगा कैसे हम एंकर, लिस्ट और यूज कर सकते हैं हेडिंग्स को इस तरीके का आउटपुट लाने के लिए, राइट। ऑल द बेस्ट अगले प्रोजेक्ट के लिए। ऐसे ही एक और चैलेंजिंग प्रोजेक्ट लेकर मिलता हूं अगले वीडियो में, बट फिलहाल हम कंटिन्यू करेंगे हमारी html सीरीज का अगला tag. Thank you so much for all the love and support you are showing to us. Thank you.